Hello and welcome back to my channel. I hope you all are doing really well. आज की वीडियो में मैं आपके साथ दो best moisturizer का रिव्यू शेयर करूंगी for oily and acne prone skin recommended by dermatologist. इसके साथ साथ मैं आपको बताऊंगी कि moisturizer के क्या बेनिफिट्स हैं and how to choose a best moisturizer for oily and acne prone skin. लेकिन सबसे पहले इस बात का पता लगाना ज़रूरी है कि हम moisturizer का इस्तेमाल क्यों करते हैं। Why should we use a moisturizer? Actually हमारी स्किन एक barrier की तरह वर्क करती है। इसके अंदर सेल्स होते हैं। हमारी स्किन के अपर पार्ट को एपिडर्मिस एंड लोअर पार्ट को डर्मिस बोलते हैं। एंड ये जो barrier होता है हमारी स्किन का, इसमें वाटर कंटेंट जो है वो डीपर लेयर से आता है और एक healthy skin barrier जो होता है हमारी स्किन को बचाता है इन्वायरमेंट डैमेज से, बैक्टीरिया से, इरिटेंट से जो कि इन्वायरमेंट के अंदर होते हैं, free radicals से एंड इसके अलावा एलर्जी करने वाली चीज़ों से ये हमारी स्किन को बचाता है। अगर ये skin barrier जो है डैमेज हो जाता है तो इरिटेंट्स जो होते हैं हमारी स्किन को इरिटेट करते हैं, इसीलिए हम moisturizer का इस्तेमाल करते हैं फॉर healthy skin barrier. तो अब बात करते हैं बेनिफिट्स ऑफ moisturizer. Moisturizer जो होता है हमारी skin barrier को मेंटेन रखता है, हमारी स्किन को रिंकल्स ख़त्म करके स्मूथ बनाता है, ड्राइनेस को ख़त्म करता है। तो इसलिए जिस टाइप की भी आपकी स्किन हो, oily, ड्राई कॉम्बिनेशन, तो आपने हर रोज़ moisturizer का इस्तेमाल लाजमी करना है। तो अब बात करते हैं आज के best moisturizers की for oily and acne prone skin, जिनका रिव्यू मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो पहला जो moisturizer हमारे पास है वो है Neutrogena hydro boost gel cream. ये बहुत अच्छा moisturizer है specially for oily and acne prone skin. मेरी स्किन बहुत ज़्यादा oily है, ये मुझे dermatalogist ने रिकमेंड किया था। और स्पेशली जिन लोगों की oily skin होती है, प्लीज़ वो oily products का इस्तेमाल ना करें, चाहे वो फाउंडेशन हो, moisturizer हो, कोई भी चीज़ हो, हमेशा water based products का इस्तेमाल करें। ये जो न्यूट्रोजीना का ये हाइड्रो बूस्ट जेल क्रीम है, ये हमारी स्किन को बहुत अच्छे से नरिश करती है, हेल्दी बनाती है और हाइड्रेट रखती है। और इसके अलावा हमारी स्किन में बहुत अच्छा सा ग्लो आता है। आपने इसको इस्तेमाल कैसे करना है, आपने हर रोज़ रात और सुबह मॉर्निंग एंड नाइट आपने अपने फेस और नेक पे इसको अप्लाई करना है और हल्के हाथों से इसको मसाज करके अब्जॉर्ब कर लेना है। ये बहुत अच्छे से ड्राई स्किन को ट्रीट करता है, हमारी स्किन को स्मूथ एंड सपल बनाता है। और इसके अलावा इसकी एस्टिमेटेड एवरेज प्राइस जो है वो ऑलमोस्ट टू थाउजेंड रुपीज़ है इन पाक रुपीज़। एंड ये जो है it is a best option for anyone with oily और acne-prone skin. इसके अलावा ये बहुत ज़्यादा light weight and non pore clogging moisturizer है। आप बात करते हैं सेकंड moisturizer की जो बहुत अच्छा है for oily and acne prone skin. इस moisturizer का नाम है hydro care baby cream extra soft and gentle. ये मॉइस्चराइजिंग क्रीम जो है हमारी नेचर हमारी स्किन के नेचुरल ऑयल्स को प्रिजर्व करती है, हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करती है एंड स्मूथ बनाती है।
अब बात करते हैं इसके फंक्शंस की कि किस तरह वर्क करती है। Hydro baby cream increases the capacity of the skin to hold moisture and rehydrates the skin. Hydro baby cream is extra soft and gentle emollient experience for dry and irritated skin. ये इरिटेटेड एंड ड्राई स्किन को बहुत अच्छे से ट्रीट करती है, मॉइस्चराइज करती है। इसके अलावा release dry itchy irritated skin due to eczema. जिन लोगों को एक्जिमा, स्पेशली बच्चों को एक्जिमा प्रॉब्लम होता है तो उसको भी ये बहुत अच्छे से ट्रीट करती है। ये क्लिनिकली टेस्टेड है, steroid free and fragrance free है। Now coming toward its application कि आप किस तरह से इसको यूज़ कर सकते हैं। Apply a small amount of Hydro baby cream to the affected area two three times daily और as directed by your doctor. तो आपने दिन में दो से तीन मरतबा इसका इस्तेमाल करना है। For maximum result apply on the wet skin to seal the loss of essential oils from the skin. Hydro care baby cream moisturizer जो है ये बहुत ज़्यादा light weight, non oily and non greasy है। आप किसी भी नियरेस्ट मेडिकल स्टोर से आसानी से इसको बाय कर सकते हैं। अगर नहीं मिलता तो आप ऑनलाइन भी बाय कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक आपको दे दूँगी। आई होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो ये था आज का रिव्यू एंड स्पेशली उन लोगों को जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा oily and acne prone skin है और जिनको हमेशा मसला होता है कि how to choose a good moisturizer for oily and acne prone skin, तो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी। एंड वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करने के साथ साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।